Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ AWAKENED Divine Masculine के ऊपर बनाने जा रही हूँ। इससे पहले जो मैंने वीडियो बताई थी आ, बनाई थी वो थी अनअवेकन डीएम के ऊपर, और ये जो है वीडियो ये रहेगी AWAKENED Divine Masculine के ऊपर। जब डिवाइन मैस्कुलाइन अवेकन्ड हो जाते हैं या आपके अंदर जो मैस्कुलाइन एनर्जी है अवेकन्ड हो जाती है, तब आपको कौन से साइन और सिम्टम्स मिलते हैं वो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो साइन है वो है आपका जो आपके काउंटर पार्ट होते हैं, आपके डिवाइन मैस्कुलाइन होते हैं, वो अपनी जो डिवाइन फेमिनाइन है उसको इग्नोर नहीं कर पाते हैं, उसको अवॉइड नहीं कर पाते हैं बिल्कुल भी। जब डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन्ड होते हैं, पूरी तरीके से अवेकन्ड होते हैं, तब वो अपनी डिवाइन फेमिनाइन को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर पाते हैं, अवॉइड नहीं कर पाते, उससे रन नहीं कर पाते हैं। जब तक वो अनअवेकन्ड रहते हैं, पूरी तरीके से अवेकन नहीं हो जाते हैं, तब तक वो अपनी डिवाइन फेमिनाइन से रन करते रहते हैं, भागते रहते हैं। बट जैसे ही उनकी अवेकनिंग पूरी तरीके से हो जाती है, फुल अवेकन हो जाते हैं, तो वो अपनी डिवाइन फेमिनाइन से रन नहीं कर पाते हैं, उनको इग्नोर नहीं कर पाते हैं। ठीक है, ये सबसे पहला साइन है जब आपके काउंटर पार्ट फुल्ली अवेकन हो जाते हैं। ठीक है, दूसरा साइन है जब आपके काउंटर पार्ट की अवेकनिंग हो जाती है और फुल्ली अवेकन हो जाते हैं, तो वो दिमाग से जितना सोचते हैं ना, जब वो अनअवेकन होते हैं तब बहुत ज़्यादा दिमाग से सोचते हैं, पर जैसे ही वो अवेकनिंग धीरे धीरे अवेकनिंग होती है, फुल्ली अवेकन हो जाते हैं, तब वो हार्ट से सोचने लगते हैं। उनका हार्ट और माइंड एकदम बैलेंस हो जाता है, वो बिल्कुल अपनी लाइफ में बैलेंस को लेकर चलते हैं। ठीक है, दिमाग की तो सुनते ही सुनते हैं, बट अपने हार्ट की भी सुनते हैं। तो ये दूसरा साइन है जब आपके काउंटर पार्ट फुल्ली अवेकन हो जाते हैं तो वो हार्ट और माइंड दोनों को लेकर चलते हैं। तीसरा साइन है रीज़न। हर एक चीज़ में रीज़न ढूंढना कि ये मेरे साथ क्यों हुआ था, आ, किस लिए हुआ था, आ, ऐसा पास्ट में जाएंगे, पास्ट के बारे में सोचेंगे। ये आप अपने अंदर भी देख सकती हैं। जब आपकी अवेकनिंग होती है, आप अवेकनिंग के प्रोसेस में आती हैं, आप अपने पास्ट में जाती हैं, अपने पास्ट के बारे में सोचती हैं कि मेरे साथ, जब तक आप अनअवेकन्ड होती हैं आप बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट वाली एनर्जी में रहती हैं, बहुत ज़्यादा ब्लेम वाली वाली एनर्जी में रहती हैं। पर जैसे ही आप धीरे धीरे अवेकन हो जा होती जाती हैं, ठीक है, तब आपको पता चलता है कि मेरे साथ ये इसलिए हुआ था, इसका रीज़न ये था, इसके पीछे का रीज़न ये था, मैं अब समझ पा रही हूँ। अवेकनिंग के बाद आप इन सब चीज़ों को समझने लगती हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ था, इसके पीछे का रीज़न क्या था। ठीक है, तो आपके अंदर ये सिम्टम्स हैं तो ये डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो थ्री डी वर्ल्ड के आपके जो काउंटर पार्ट हैं उनके अंदर भी बहुत ज़्यादा जब वो अवेकनिंग के प्रोसेस में आते हैं वो भी बहुत ज़्यादा रीज़न, हर एक चीज़ के पीछे रीज़न ढूंढते हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ था, किस लिए हुआ था, और उस चीज़ को एक्सेप्ट भी करते हैं, ठीक है। अनअवेकन डीएम कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं अपनी गलतियों के, गलतियों को, अपने पास्ट को। बट जैसे वो अवेकनिंग के प्रोसेस में आते हैं हर एक चीज़ के पीछे रीज़न देखते हैं और पॉजिटिव उसका रिजल्ट देखते हैं, ठीक है। पॉजिटिविटी में लेते हैं उसको, निगेटिविटी में नहीं लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आ, जो डिवाइन मैस्कुलाइन होते हैं, फुल्ली अवेकन होते हैं, वो अपनी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, आ, बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं, बहुत ही ज़्यादा केयरिंग होते हैं। अगर आपके अंदर ये तीनों साइन आने लगे हैं तो आप समझ जाइए आपके अंदर भी अब डिवाइन मैस्कुलाइन एनर्जी जो है वो बैलेंस होने लगी है, आपका इनर डीएम अब बैलेंस होने लगा है, ठीक है। तो जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा केयरिंग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं। जो अवेकन डीएम होते हैं उनके अंदर आपको ये सब चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। नेक्स्ट है आपका फुल्ली अवेकन डीएम फियरलेस होते हैं, बिल्कुल भी फियर नहीं होता है उनके अंदर किसी भी बात को लेकर, ना ही सोसाइटी को लेकर, ना ही फैमिली को लेकर, ना ही करियर को लेकर, ना ही थर्ड पार्टी को लेकर, किसी भी तरीके का उनके अंदर कोई फियर फियर नहीं होगा, बिल्कुल फियरलेस होंगे, ठीक है। मेंटली बैलेंस होंगे, इमोशनली बैलेंस होंगे और फिजिकली भी बैलेंस होंगे। तो ये फोर्थ साइन था, जब आपके काउंटर पार्ट फुल्ली तरीके से अवेकन्ड हो जाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा फियरलेस हो जाते हैं। नेक्स्ट है आपका जब आपके काउंटर पार्ट की अवेकनिंग होती है, फुल्ली अवेकन हो जाते हैं तो मेंटल क्लैरिटी बहुत आ जाती है। जब तक वो अनअवेकन होते हैं उनके दिमाग में तरह तरह की बातें आती हैं, उनके माइंड में कोई भी क्लैरिटी नहीं होती है, किसी बात को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब रहते हैं। अनअवेकन डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा सैड रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं। पर जैसे ही डीएम की अवेकनिंग होती है, फुल्ली अवेकन हो जाते हैं डीएम, तब उनके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहता है, किसी भी तरीके से वो परेशान नहीं रहते हैं, उनके माइंड में क्लैरिटी होती है हर एक बात को लेकर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, आपके जब डिवाइन मैस्कुलाइन की जब आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन्ड होते हैं तो आपसे वो जो कम्युनिकेट करेंगे बिल्कुल क्लियरली करेंगे, ठीक है, अपना दिल के साथ करेंगे, ओपन हार्ट, बिल्कुल कुछ भी नहीं छुपाएंगे आपसे, सब बात वो क्लियर करेंगे, एकदम क्लियर आपसे बोलेंगे। जब तक वो अनअवेकन्ड होंगे, पूरी तरीके से अवेकन नहीं होंगे, तब तक वो आपसे कुछ ना कुछ छुपाते रहेंगे या आपसे सही से बात नहीं करेंगे या कभी बात की कभी नहीं की, या बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे। बट जैसे ही वो फुल्ली अवेकन्ड होते हैं तब वहाँ पे आ, आपके काउंटर पार्ट बिल्कुल क्लियरली बात करते हैं, खुलकर बात करते हैं आपसे, ठीक है। नेक्स्ट है, वो जब आपके डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन होते हैं तो वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, हर एक अपनी खुशी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। जहाँ तक वो अभी तक बहुत ज़्यादा इरिस्पॉन्सिबल थे, कभी किसी को अनदेखा कर दिया, मतलब कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है किसी चीज़ को लेकर, बट फुल्ली अवेकन डीएम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं वो माइंड से कभी भी स्टक नहीं रहते हैं। अनअवेकन डीएम हमेशा अपने माइंड से स्टक रहते हैं, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं समझ पाते हैं। जो अनअवेकन डीएम होते हैं बहुत ही बहुत ही उनका माइंड बहुत ही ज़्यादा फ्रीजी रहता है, बहुत ही ज़्यादा फॉगी माइंड रहता है, ठीक है, जहाँ पे उनको कोई भी क्लैरिटी नहीं मिल पाती है। बट जैसे ही वो अवेकन्ड हो जाते हैं तो उनका जो माइंड है वो माइंड से बिल्कुल भी स्टक नहीं रहते हैं, बिल्कुल क्लियर रहते हैं माइंड से अपने, ठीक है। नेक्स्ट है जब डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन्ड हो जाते हैं वो अपने दिल की बहुत सुनने लगते हैं, ठीक है। अनअवेकन डिवाइन मैस्कुलाइन कभी भी अपने हार्ट की नहीं सुनते हैं, हमेशा इग्नोर करते हैं अपनी फीलिंग्स को, ठीक है। अपनी फीलिंग को बहुत ज़्यादा रिप्रेस करते हैं, बिल्कुल भी किसी के सामने ज़ाहिर नहीं होने देते हैं। अगर उनको रोना भी होगा या कोई दुख होगा तो वो किसी को नहीं बताएंगे, ठीक है, छुपाते रहेंगे अपने दर्द को, अपनी फीलिंग्स को किसी से शेयर नहीं करेंगे। बट जब अवेकन डी जब fully awaken D divine masculine होते हैं वो अपनी फीलिंग्स को नहीं छुपाते हैं, जो भी उनके दिल में होता है वो सामने वाले को ज़रूर बताते हैं। अपनी डिवाइन फेमिनाइन को हर एक बात शेयर करते हैं, सब कुछ बताते हैं, वो छुपाने की कोशिश भी करेंगे तब भी नहीं छिप छुपा पाएंगे। तो फुल्ली अवेकन जो डीएम होते हैं वो अपनी दिल की बात बिल्कुल भी नहीं छुपाते हैं, जो उनके दिल में होता है वो सामने वाले से बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका जो डिवाइन मैस्कुलाइन होते हैं जब उनकी फुल्ली जब वो पूरी तरीके से अवेकन हो जाते हैं तो वो जो उनके अंदर इनर डीएफ और डीएम की एनर्जी है उसको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। जो अनअवेकन डीएम होते हैं वो डीएफ एनर्जी को बिल्कुल भी समझ नहीं पाते हैं, या जो डीएफ एनर्जी होती हैं उनको बहुत डिसरिस्पेक्ट करते हैं, उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। बट जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं वो फेमिनाइन एनर्जी की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ही ज़्यादा केयर करने लगते हैं जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं। नेक्स्ट है आपका जब डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन हो जाते हैं तब उनका डिसीज़न लेना बहुत अच्छा हो जाता है। मतलब अभी तक लाइफ में वो गलत डिसीज़न लेते आएंगे जब तक वो फुल्ली अवेकन नहीं होंगे। अनअवेकन या हमेशा गलत डिसीज़न लेते हैं, गलत रास्ते पे चले जाते हैं। पर जब डिवाइन मैस्कुलाइन फुल्ली अवेकन हो जाते हैं तो वो डिसीज़न बहुत अच्छा लेते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है, चाहे वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर हो, चाहे किसी भी एरिया में, उनका डिसीज़न मेकिंग बहुत अच्छा हो जाता है जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका डिवाइन फैम डिवाइन मैस्कुलाइन कभी भी अपनी डिवाइन फेमिनाइन की डिसरिस्पेक्ट नहीं करते हैं। जब वो पूरी तरीके से AWAKENED हो जाते हैं तब वहाँ पर अपनी डिवाइन फेमिनाइन की बिल्कुल भी डिसरिस्पेक्ट नहीं करते हैं, बिल्कुल भी उसकी इंसल्ट नहीं करते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करते हैं और उसको रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं जो फुल्ली अवेकन डीएम होते हैं। जो अनअवेकन डीएम होते हैं बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंसल्ट भी कर सकते हैं। बट जो AWAKENED डीएम होते हैं बहुत ही ज़्यादा केयरिंग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं जब वो फुल्ली AWAKENED हो जाते हैं, ठीक है। AWAKENED डीएम जो हैं वो कभी भी रन नहीं करते हैं अपनी डिवाइन फेमिनाइन से, ठीक है, कभी भी भागते नहीं हैं किसी भी तरीके से जब वो AWAKENED हो जाते हैं। और जब वो अनअवेकन्ड होते हैं बहुत ही ज़्यादा रन करते हैं, बहुत ही ज़्यादा भागते हैं अपनी डिवाइन फेमिनाइन से, ठीक है। कहीं कमिटमेंट नहीं करेंगे या किसी भी तरीके से उनको ब्लेम करते रहेंगे या अच्छे से बात नहीं करेंगे, कम्युनिकेशन बहुत ही ज़्यादा वीक होगा। बट जब आपके काउंटर पार्ट पूरी तरीके से AWAKENED हो जाते हैं तब उनके अंदर ये सब सिम्टम्स नहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है। और अब आप कैसे समझ सकती हैं कि आपके काउंटर पार्ट की अवेकनिंग हो रही है या उनके अंदर मैस्कुलाइन या फेमिनाइन एनर्जी बैलेंस हो रही है? देखिए ये जो सारे साइन मैंने आपको बताई है ना, अगर ये साइन आपको अपने अंदर भी दिखने लगे हैं, आप पहले से बहुत ज़्यादा केयरिंग हो गई हैं, बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव हो गई हैं, बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने लगी हैं अपनी, अभी तक आप अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेती थी, खुद पर ध्यान नहीं देती थी, ठीक है। अब ये सब आपके अंदर सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं तो आप समझ जाइए आपके अंदर की जो मैस्कुलाइन एनर्जी है वो अब बैलेंस हो रही है। आप बहुत ज़्यादा फियरलेस हो रही हो, बहुत ही ज़्यादा आप अपनी लाइफ के डिसीजन अच्छे ले रही हो, आप सही पाथ पे जा रही हो, या अभी तक आप बहुत ही ज़्यादा आपके माइंड में मेंटल क्लैरिटी नहीं थी, ठीक है, आप माइंड को लेकर बिल्कुल क्लियर नहीं थी, आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, आपका जो डिसीजन मेकिंग था बहुत ही ज़्यादा वीक था। बट अब क्या है, आपको बिल्कुल मेंटल क्लैरिटी मिलती है हर बात को लेकर, आप हर बात को लेकर क्लियर हैं, आपका जो डिसीज़न है बहुत ही सही है, चाहे अपना करियर को लेकर हो, चाहे आपका अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर हो, ठीक है। आप ये सब बहुत अच्छे से कर रही हैं तो आप समझ जाइए अब आपके अंदर भी डिवाइन मैस्कुलाइन बैलेंस हो रहे हैं, जो आपके इनर डीएम है वो अब बैलेंस हो रहा है, हो रहे हैं, ठीक है। आप अभी तक फेमिनाइन एनर्जी की रिस्पेक्ट नहीं करती थी, ठीक है, मैस्कुलाइन एनर्जी की रिस्पेक्ट नहीं करती, बट अब आप दोनों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट कर रही हैं, खुद की भी रिस्पेक्ट कर रही हैं और दूसरों की भी रिस्पेक्ट कर रही हैं, ठीक है, अपनी भी केयर कर रही हैं, घर में भी सबकी केयर कर रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं, तो आपके अब इनर डिवाइन मैस्कुलाइन बैलेंस हो रहे हैं, ठीक है। अभी तक आप अपनी हार्ट की नहीं सुनती थी, अपने माइंड में ही स्टक रहती हैं, माइंड से आप बिल्कुल भी स्टक नहीं है, ठीक है, आप बिल्कुल क्लियर हैं अपने करियर को लेकर, अपनी लाइफ को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, ठीक है। तो वहाँ पर आप समझ सकती हैं कि अब आपके इनर डीएम भी बैलेंस हो रहे हैं।
आप लोगों से कम्युनिकेट सही से नहीं कर पाती थी, लोगों से सही से बात नहीं कर पाती थी। आप अपनी, अभी तक अपने किसी से शेयर नहीं की अपनी कोई बात, या आप दबाती थी अपनी बातों को, अपने इमोशंस को, बट अब आप अपने इमोशंस भी लोगों को शेयर करती हैं, वो भी पॉजिटिव, और खुलकर बात करती हैं, तो आप समझ जाइए अब आप बहुत ज़्यादा बैलेंस हो चुकी हैं, आपके इनर डिवाइन मैस्कुलाइन अब बैलेंस हो चुके हैं। ठीक है, अभी तक आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली थी, ना ही अपनी लाइफ की, ना ही अपनी बॉडी की, ना ही अपनी हेल्थ की, ना ही अपने करियर की। अब आप हर एक एरिया में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही हैं, ठीक है, आप खुद पर ध्यान दे रही हैं, अपने करियर पर ध्यान दे रही हैं, अपनी फैमिली पर ध्यान दे रही हैं। अब आपका जो मेंटल क्लैरिटी है वो सब एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल ठीक है, आप बिल्कुल सही बात पे जा रही हो, तो आप समझ जाना कि अब आपके इनर डीएम भी अब बैलेंस होने लगे हैं। और सबसे बड़ा साइन होता है फियरलेस होना। जब आप फियरलेस हो जाती हैं ना हर एक एरिया में, क्योंकि डिवाइन फेमिनाइन के अंदर बहुत ज़्यादा फियर होता है, बहुत ही ज़्यादा हर एक एरिया में फियर होता है, वो किसी भी बात को लेकर हो सकता है, ठीक है। अगर आपके अंदर वो फियर ख़त्म होने लगे ना, तो आप समझ जाना आपका आ, आपके इनर डिवाइन मैस्कुलाइन अब बैलेंस होने लगे हैं, ठीक है। तो ये कुछ साइन थे जब आपके डिवाइन मैस्कुलाइन बैलेंस हो जाते हैं, आपके इनर डिवाइन मैस्कुलाइन बैलेंस हो जाते हैं, तब आपको ये साइन बहुत देखने को मिलते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इधर आपकी मैस्कुलाइन एनर्जी जब बैलेंस होने लगती है तो आपके थ्री डी में जो आपके काउंटर पार्ट हैं उनके अंदर फेमिनाइन एनर्जी ऑटोमेटिकली बैलेंस होने लगती है। जैसे ही आपके अंदर फेमिनाइन एनर्जी बैलेंस होने लगती है, उनके अंदर ऑटोमेटिकली मैस्कुलाइन एनर्जी बैलेंस होने लगती है, ठीक है। चाहे आपके अंदर फेमिनाइन एनर्जी हो, चाहे मैस्कुलाइन एनर्जी हो, जहाँ आपको ये सब सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, पॉजिटिव सिम्टम्स, पॉजिटिव साइन, आप समझ जाइए कि अब आप हील हो रही हैं तो आपके काउंटर पार्ट भी अब हील हो रहे हैं, उनकी भी अवेकनिंग चल रही है और आप सही डायरेक्शन में जा रही हैं तो आपके काउंटर पार्ट भी अब सही डायरेक्शन में जा रही जा रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ साइन थे AWAKENED Divine Masculine के ऊपर। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।